इस तरीके से महाराष्ट्र में सरकार को गिराई गई, ठीक उसी तरीके की तैयारी छत्तीसगढ़ में चल रही है।
कम से कम चुनाव का खर्चा तो बचा लो, अब चुनाव ही बंद कर दो।
व्यापारी को पता है कि अभी दिया बुझ गया है सर। अभी भारतीय जनता पार्टी का जो दिया है वो बुझ गया है, दिए के अंदर तेल भी पत...
एकनाथ शिंदे की तरह कह रहे हैं कि आपको भी जो है वो सीएम बना दिया जाएगा।
भूपेश बघेल को पहचानने में बहुत गलती कर रहे हैं। ये महाराष्ट्र नहीं है भाई।
मुझे 27 दिन जेल में रहना पड़ा और मुझे बताया गया था कि भारतीय जनता पार्टी का खेस पहनो नहीं तो जेल में जाओ।
और उसको खरीद लो, उसको गिरा दो, ईडी को भेजो, इनकम टैक्स को भेजो।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। जिस तरीके से महाराष्ट्र में सरकार को गिराई गई, ठीक उसी तरीके की तैयारी छत्तीसगढ़ में चल रही है, या यूं कहे कि छत्तीसगढ़ में चल रही थी, उसको अब नाकाम कर दिया है एक कोयले व्यापारी ने, जिनका नाम है सूर्यकांत तिवारी। उन्होंने सामने आकर कहा है कि IT यानी कि इनकम टैक्स की तरफ से लगातार उन पर दबाव बनाया जा रहा है कि वो congress के 40 से 45 विधायक से संपर्क साधे और उनको एकनाथ शिंदे की तरह सीएम बना दिया जाएगा। तो इसी मुद्दे बातचीत करेंगे। जिस तरीके से हमने कई प्रदेशों में देखा कि एक के बाद एक अलग-अलग सरकारों को तोड़ा गया और भाजपा ने अपनी सरकार बनाई, तो क्या कहना चाहेंगे जिस तरीके से कोयले व्यापारी ने यह साफ किया है कि भाई IT के तरफ से बार-बार उन पर दबाव बना दिया बनाया गया?
सबसे पहले तो इस देश में प्रधानमंत्री हुआ करते थे, मोदी जी आने के बाद वो प्रचार मंत्री हो गए। सारे भक्त समुदाय बोल रहे हैं कि वो अठारह घंटे काम करते हैं, लेकिन काम देश का कर रहे हैं या भारतीय जनता पार्टी का प्रचार कार्य कर रहे हैं, वो भी एक सवाल है। और मैं आपके माध्यम से, अब उन लोगों को तो पूछने का कोई मतलब नहीं है, पर आपके माध्यम से मैं इस देश की जनता को पूछ रहा हूँ, क्या इस देश में लोकतंत्र है? क्योंकि प्रधानमंत्री अपना पूरा कार्यकाल छोड़ के पूरा साल चुनाव जिताने में व्यस्त रहते हैं। दूसरा, अगर वो चुनाव हार गए तो फिर खरीद फरोख्ती चालू हो जाती है, विधायक खरीदो, सरकार गिराओ। अगर कोई बिक नहीं रहा है तो उसके पीछे इनकम टैक्स लगा दो, ईडी लगा दो, कुछ भी करो, वो गोवा हो, मणिपुर हो, मध्य प्रदेश हो, मेघालय हो, आसाम हो, हर जगह जनादेश की वजह से चुनी हुई सरकारें थी, उसको इसी रास्ते गिराया गया है।
सरकार गिराई गई। एकनाथ शिंदे की तरह कह रहे हैं कि आपको भी जो है वो सीएम बना दिया जाएगा, आप 40-45 विधायकों को इकट्ठा कीजिए, ऐसा आरोप लगाया गया है।
कोई ना कोई जन जयचंद तो इस देश में पैदा रह, रह, होते ही रहते हैं। तो एक कोई आदमी ऐसा निकलेगा और वो जन समुदाय का को अपमानित करके इन लोगों का काम कर देगा।
हाँ।
दूसरा, ये एक इल्यूज़न है।
हाँ।
मैं गांधी विचारधारा का वैश्विक प्रचारक होने के नाते दुनिया के 25-30 देश घुमा हूँ।
हाँ।
मैंने ऐसा लोकतंत्र कहीं नहीं देखा है कि कोई बहुमत जन समुदाय की वजह से कोई सरकार बहुमत से चुन के आती है और उसको खरीद लो, उसको गिरा दो, ईडी को भेजो, इनकम टैक्स को भेजो, तो अभी ये लोकतंत्र नहीं है।
अच्छा, छत्तीसगढ़ में आ, कोयला व्यापारी को जिस तरीके से ये ऑफर दिया गया सीएम को आ, लेकर, काफी लोग जो है पिघल जाते हैं कि भाई मेरे को सीएम बना दिया जाएगा। क्या कहना चाहेंगे? उस व्यापारी ने सामने आकर कह दिया सारी बात, कह दी।
पूरे देश को उस व्यापारी का धन्यवाद अदा करना चाहिए। कम से कम अपने निजी नुकसान को देखते हुए भी उसने लोकतंत्र बचाने का काम किया है। और मैं चाहता हूं इस देश का हर नागरिक ऐसा सोचे, हर विधायक ऐसा सोचे कि भाई हार जाना बेहतर है, पर हम बिकेंगे नहीं, हम किसी की जाल में फंसेंगे नहीं और लोकतंत्र को जिंदा रखेंगे।
Amit Shah कह रहे हैं कि अगले आने वाले 35-40 सालों तक बीजेपी का वर्चस्व इसी तरीके से बना रहेगा।
तो फिर चुनाव ही बंद कर दीजिए। जब खरीद लेना है विधायकों को, ईडी इनकम टैक्स की रेड करवा के अपने पाले में लाना है, तो फिर कम से कम चुनाव का खर्चा तो बचा लो। अब चुनाव ही बंद कर दो, अपने आप बस बैठ जाओ, अपने आप को डिक्टेटर घोषित कर दो। अब वैसे भी मेरे हिसाब से तो ये सरमुख्तियार शाही है।
हाँ, चलिए आते हैं आपके पास। क्या कहना चाहेंगे जिस तरीके से तस्वीर सामने निकल कर आई है, आप युवा हैं, देश के भविष्य हैं, और इन तमाम मुद्दों को किस तरीके देखते हैं? जैसे एक तो हमने देखा कि महाराष्ट्र में निकल कर आया, अब छत्तीसगढ़ में।
छत्तीसगढ़ में जिस तरह से व्यापारी को जो बोला गया है और खरीद फरोख्त की बात कर रहे हैं, तो मोदी सरकार है वो व्यापारी है, बराबर। वो, उनको पता नहीं है कि भाई चाय बेचना और देश चलाने में दोनों में तफावत होता है, फ़र्क होता है, बराबर। वो व्यापारी वो हर आठ सालों से व्यापारी कर रहे हैं, बराबर। यहाँ से उनकी ताकत नहीं है अभी इलेक्शन जीतने की, अभी हमें नहीं लगता कि इस पोजीशन के अंदर इनकी ताकत नहीं है कि इलेक्शन जीत पाए। तो उनके पास में जो पूरे देश को लूट लूट कर जो चंदा इकट्ठा किया गया है उससे हम एम एल एस खरीदेंगे और हमारी सरकार को टिकी रखेंगे।
अच्छा, एक नाथ शिंदे की तरह जिस तरीके किया उस तरीके से बताया कि आपको सीएम बना देंगे, कोयला व्यापारी ने साफ आकर सामने बताया।
अरे सर, पूरी जितनी पर जितनी भी एजेंसीज है सबको यही काम पे लगाया है कि कोई भी व्यापारी है उसको जाके पकड़ लो, कोई भी एमएलए एमपी है कि उसको पकड़ लो, उस पर ईडी की रेड पड़वा दो, सीबीआई की रेड पड़वा दो, उसको दबा के रखो जिससे वो अपना काम, हमारा काम करे, यानी भारतीय जनता पार्टी का काम करे। तो एक लोकतंत्र तो, तंत्र तो अभी रहा नहीं है सर।
लेकिन कहीं भी उस व्यापारी ने भारतीय जनता पार्टी का जिक्र नहीं किया। उन्होंने कहा कि आईटी यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से उनको कहा गया इस बात को।
सर, माध्यम कोई भी हो पर शुरुआत तो वहाँ से हुई है। व्यापारी को पता है कि अभी दिया बुझ गया है सर।
अच्छा,
अभी भारतीय जनता पार्टी का जो दिया है वो बुझ गया है, दिए के अंदर तेल भी पता पड़ गया, वो खत्म हो गया है और पूरी जनता भी जान गई है अभी, बराबर है। अभी तो इस बार जो इलेक्शन होगा वो माहौल आपको अभी पता ही है, बराबर है। और यहाँ का माहौल तो बता रहे हैं कि congress पूर्ण बहुमत से जीत रही है सर गुजरात के अंदर, गुजरात में सर मोदी मैजिक था ही नहीं सर, ये दबाने की राज, राजनीति है सर।
गुजरात में तो मोदी मैजिक नहीं चलेगा।
अभी पिछले पिछले साल मेरे को दबा के 27 साल जेल में डाल दिया था। मेरा एक ही मुद्दा था कि यहाँ की जो पुलिस है, जो पुलिस काम करती है, दिन रात 24 घंटे काम करती है, तो पुलिस को जो तनख्वाह मिलती है उसमें घर नहीं चलता है सर। तो पुलिस को तनख्वाह मिले, उससे उसका जो पगार है, जो पगार धोरण थोड़ा बढ़ाया जाए, उसकी हमने मांग की थी। मुझे सत्ताईस दिन जेल में रहना पड़ा और मुझे बताया गया था कि भारतीय जनता पार्टी का खेस पहनो नहीं तो जेल में जाओ। मैं सत्ताईस साल जेल में रह सकता हूँ, सत्ताईस दिन तो बहुत छोटी बात है, आगे भी जाऊंगा, बराबर है। ये स्ट्रेटेजी है भारतीय जनता पार्टी की।
अच्छा, ये बताइए कि आने वाले वक्त में चुनाव है, 2024 के चुनाव है, गुजरात में चुनाव है और गुजरात से उन्होंने शुरुआत की है, तो क्या लगता है उनकी नींव जहां से रखी गई वहां पर क्या हालात?
सर यहाँ पे क्या है कि सर हिंदू मुस्लिम उनके पास में मुद्दा है नहीं सर। पेट्रोल का जो भाव बढ़ रहा है, देखो आज कोई पेट्रोल पेट्रोल गाड़ियाँ कोई नहीं ले रहा है, सीएनजी और इलेक्ट्रिक गाड़ियों के पीछे लोग पड़े, इसके लिए कि कहीं ना कहीं हमको सस्ता मिले। महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि लोग सुसाइड करने लगे सर। स्कूल के अंदर लाख लाख रुपए फीस हमने तो देखी ही नहीं थे, हमारे जो पेरेंट्स जो पढ़े इतनी फीस में तो पूरा हमारा आठ नौ पीढ़ी सर पड़ जावे इतनी फीस के अंदर। तो तो महंगाई बहुत है और गुजरात की जो जनता है वो भी जान चुकी है और यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है, यहाँ के रोड रास्ते, अभी आप बरसाती माहौल के अंदर साली सर अहमदाबाद घूम लीजिए तो आपको भारतीय जनता पार्टी का जो नकली विकास है वो पता चल जाएगा सर। आप आपकी बाइक लेके निकल जाइए, शाम को आपको बैक पेन होगा सर, आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा सर। भारतीय जनता पार्टी का विकास आपको डॉक्टर की ओर ले जाएगा, हॉस्पिटल में ले जाएगा। और वो हॉस्पिटल के जो congress की सरकार के अंदर फ्री में दवाई या वो इलाज करती थी और प्राइवेटीकरण उसका कर दिया है, तो वहां पे आपको विकास दिखेगा कि जहां से बैक पेन हो रहा है और हॉस्पिटल में जाके आपको दुगनी फीस भी देनी पड़ेगी।
चलिए, क्या कहना चाहेंगे और किस तरीके से देखते हैं जिस जैसे कि उस कोयले व्यापारी ने खुलासा किया है?
देखो, ये छत्तीसगढ़ वाले को तो आज अनुभव हो रहा है, हम तो गुजरात में 27 साल से देख रहे हैं। इन लोगों ने जब 2002 से मोदी साहब आए, Amit Shah आए, तब से लेके उनकी पार्टी में इन्होंने जो काम किया है वही काम अभी वो देश में दूसरी पार्टियों के साथ कर रहे।
अच्छा,
जैसे आने के बाद भारतीय जनता पक्ष में से जो
लेकिन भारतीय जनता पार्टी का उसमें जिक्र नहीं है। उन्होंने कहा है कि एक आईटी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कहा गया है।
मैं आप मैं एग्री आपको इनकी मेंटालिटी दिखा रहा हूँ। मिस्टर मोदी और मिस्टर Amit Shah की मेंटालिटी क्या है। जो लोग इनको भयजनक लगते हैं, मतलब जिनसे डर लगता है, उन्हीं लोगों को पहले ये लोग कुछ ही हिसाब से डराने की कोशिश करते हैं, फिर इनके खेमे में लेने की कोशिश करते हुए इनका पहले से रवैया ऐसा हुआ है। शायद इनकी पार्टी हो या भारत देश के अंदर दूसरा कोई वीर विरोध पक्ष हो, जैसे इन्होंने महाराष्ट्र में किया, आपने बोला एक व्यापारी है, अच्छी बात है, व्यापारी ने खुल के सामने आके बोलने की हिम्मत की, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, कहीं कितने लोग ऐसे हैं जो धर्म से डरे हुए, कितने लोग ऐसे हैं जो धंधे से डरे हुए, कितने लोग ऐसे पुत, पुत, अपनी खुद की इंडस्ट्रियलिस्ट बचाने के लिए जो सरकार होती है वो सरकार के डिपार्टमेंट से जो परेशानी होती है उस परेशानी को लेके वो लोग कुछ बोलते नहीं है।
तो क्या आप छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से भूपेश बघेल हैं और इस तरीके के खेले की तैयारी की जा रही है, क्या मानते हैं कि भूपेश बघेल होने चाहिए?
बिल्कुल नहीं। अभी ये मोदी साहब और Amit Shah साहब भी भूपेश बघेल को पहचानने में बहुत गलती कर रहे हैं। ये महाराष्ट्र नहीं है भाई, समझ लेना, ये हाँ ये छत्तीसगढ़ है और ये भूपेश बघेल जी है, काम करके लोगों के बीच में जाके बैठा हुआ सीएम है। अभी आप जाओ तो सही, पता चलेगा कैसी वहाँ क्या खेल खिलाया जाता है छत्तीसगढ़ में। हर जगह पे भाई आपका दाव सफल होगा ये समझ लेने की ज़रूरत नहीं है, समझ लेना है मिस्टर मोदी और मिस्टर Amit Shah दोनों को।
अच्छा, 2024 की भी आ, मतलब चुनाव आने वाले हैं, तो क्या आप मानते हैं कि चुनाव आने वाले हैं और इससे पहले दो स्टेट का चुनाव भी है?
वो देखो अभी ऐसी बात है, ये प्रधानमंत्री जो है, प्रधानमंत्री जो है वो प्रधानमंत्री देश के लिए जितना घंटे काम करते हैं ना, इससे ज़्यादा तो बीजेपी के लिए कर रहे हैं। अभी अभी जनता को समझ लेना चाहिए, भारत की जनता को समझ लेना चाहिए कि प्रधानमंत्री चुनना है या प्रचार मंत्री चुनना है, बराबर है। दूसरी बात एक कि चलो इन्होंने झूठी बात बता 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 के ये गुजरात वाले को 27 साल तक इतना ठगा है। अभी आप ये तीन इंच बारिश में वो लोग को इतना झूठ बोलना पड़ता है, तीन इंच बारिश को चौदह इंच बारिश बता के अपनी गलतियां छुपानी पड़ती है। congress ने सत्तर साल में कभी ऐसा नहीं किया था।
ठीक है, ये बताइए कि आप 25-30 देश घूमे हैं, उससे रिलेटेड ये सवाल है कि क्या मानते हैं कि जिस तरीके से कहा जाता है, बीजेपी के तमाम नेता कहते हैं कि बीजेपी का, मोदी जी का डंका पूरे देश में और दुनिया में बज रहा है, आप 30 देश घूमे हैं आप।
बहुत अच्छा सवाल किया आपने। आ, मैं जितने भी देश में गया तो लोग वहाँ के लोग हमें पूछते हैं कि आप कहाँ से हो।
हाँ,
अगर हमने बोला बताया कि मैं भारतीय हूँ, इंडियन हूँ, then उसके बाद मैं उनके लिए बहुत ही सम्मानीय व्यक्ति हूँ, क्योंकि लोग इस देश को सत्य और अहिंसा के पुजारी महात्मा गांधी की भूमि समझते हैं।
हाँ, अच्छा,
लेकिन इन लोगों ने सात साल में देश का माहौल इतना गंदा कर दिया है कि लोग वो आदर धीरे धीरे कम होने लगा है।
वो कह रहे हैं बीजेपी कह रहे हैं बढ़ रहा है आदर।
अब दूल्हा है, उसकी तारीफ दूल्हा की बुआ नहीं करेगी तो कौन करेगा?
अच्छा।
लेकिन जो वास्तविकता है वो मैंने आपको बताई कि ये प्रोपोगंडा नहीं, हिंदू खास करके हिंदू मुस्लिम वाला प्रोपोगंडा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ये दलित वाला प्रोपोगंडा नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारी छवि बहुत इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ख़राब हो रही है।
चलिए, ये तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे और जिस तरीके से छत्तीसगढ़ में ये तैयारी की जा रही थी, जिस तरीके से महाराष्ट्र में खेल किया गया, उसी खेल की तैयारी छत्तीसगढ़ में की जा रही थी, लेकिन उस कोयला व्यापारी ने उसको फिलहाल के लिए तोड़ दिया है। तो देखने वाली बात है कि क्या कुछ इसमें अपडेट निकल के आती है, क्या कुछ होता है, जो भी होगा लगातार आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।